शाहरुख खान को बॉलीवुड का रोमांटिक बादशाह कहा जाता है। इसके पीछे बड़ी वजह ऑनस्क्रीन रोमांस रहा है। लेकिन ऑन स्क्रीन रोमांस में जान फूंकने वाले गानों को आवाज़ देने वाले सिंगर अभिजीत भट्टाचार्य को इसका श्रेय जाता है। मैं कोई ऐसा गीत गाऊं कि आरज़ू जगाऊं, वो लड़की जो सबसे अलग है, और वादा रहा सनम जैसे गाने आज 20 साल बाद भी लोगों के जहन में कब्जा किए हैं। इन गानों को अपनी खनकती और मधुर आवाज़ से सजाने वाले सिंगर अभिजीत भट्टाचार्य आज अपना छियासठवां जन्मदिन मना रहे हैं। बेहद खूबसूरत आवाज़ के मालिक अभिजीत भट्टाचार्य ने बॉलीवुड की तीन सौ उनचास से ज़्यादा फ़िल्मों में गाने गाए हैं। करीब 10 साल तक बॉलीवुड संगीत की दुनिया पर राज करने वाले सिंगर अभिजीत अपने बड़बोलेपन की वजह से करियर डुबा बैठे। अभिजीत ने साल उन्नीस सौ तिरासी में आई फ़िल्म मुझे इंसान चाहिए से अपने करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद दादा मुनि, आनंद और आनंद, विक्रम, गुरुदक्षिणा और प्रतिकार जैसी फ़िल्मों में अपनी आवाज़ का जलवा बिखेरा। इसके बाद आया नब्बे का दशक और शाहरुख खान की दीवानगी लोगों सिर चढ़ने लगी। ये वो दौर था जब खास हीरो के लिए एक सिंगर तय होता था, जो उसकी आवाज़ हुआ करता था। अभिजीत भट्टाचार्य ने भी शाहरुख खान के लिए दर्जनों सुपरहिट गाने गाए और उन्हें रोमांस का बेताज बादशाह बना दिया। लेकिन बाद में अपने बयानों के चलते बॉलीवुड ने उनसे किनारा कर लिया। अभिजीत भट्टाचार्य ने सलमान खान से लेकर शाहरुख खान तक से पंगा लिया। साल 2007 में अभिजीत भट्टाचार्य ने फ़िल्म ओम शांति ओम में एक गाना गाया, लेकिन उन्हें इसका क्रेडिट नहीं दिया तो वे शाहरुख खान पर जमकर भड़के। अभिजीत भट्टाचार्य ने बॉलीवुड सिंगर्स और ऑटोट्यून वालों को कई बार आड़े हाथ लिया। यही वजह रही कि अभिजीत को करीब चार साल तक काम के लिए तरसते रहे। 2010 के बाद अभिजीत को काम मिलना कम हो गया। 2011 में महज दो फ़िल्में मिली। इसके बाद 2012 में कोई काम नहीं मिला और 2013 में महज तीन फ़िल्मों में गाने गाए। 2014 में सिंगर को केवल एक फ़िल्म मिली। इसके बाद चार साल तक काम के लिए इंतज़ार करते रहे। साल 2018 में अभिजीत को केवल एक ही फ़िल्म मिली। अभिजीत ने 2020 में आखिरी बॉलीवुड फ़िल्म में गाना गाया था। इसके बाद से अभी तक कोई फ़िल्म नहीं मिली है। अभिजीत अपने कॉन्सर्ट में गाना गाते हैं और रियलिटी शोज़ में भी जज बनकर आते हैं।